तेर कर दो बाबू सबी बच्चे जल्दी से सेसन को लाइक कर दो भाई बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड़ हमारे बच्चे इतने अच्छे हैं ना इतने अच्छे पडोसियों के बच्चे नहीं है चलिए रोसन परजापती चेतन केके यादो दिली पुष्पलता सोनी कुमारी लौकुस मुहमद मुष्ट क्वीन सेख हिमान सू देखो हम लोग आप लोग का नाम भी बोलते हैं आप लोग को पढ़ाते भी हैं आप से प्यार मौबत भी करते हैं सब कुछ तो करते हैं क्योंक क्यों नहीं कर रहे हो हम लाइक और सेर करो ना फटा फट चलो डेड़ सो पोचा दो बस चलो चलो आप डेड़ सो में भी सुरू हो जाएगा कोई दिक्खत नहीं है बेटा UPSC आप तुम गड़बन कर रहे हो नाम तो लेके कमेंट ना करो हैं चालू करें अभी तो चारे मि चाहता हूं की बट्यों की तौस नहीं रहे है कि मतलब अंदर से मुझे लगे स्लो ढहसे गोड़ी जो मैं बढ़ रहा हु अच्छा हो छालedor मिला यidents кил फॉर्टे जल से कोई भी चीज करने कमन करता है अब आ चलो मैं किसे को गाली तो बंल देगव नहीं तो क्यों अबोग क करना इसा नहीं करना चाहिए एक जांपल बताया हूँ गलत ne थे ओनापअ से अभी में ıldै अच्छी बात बताता तो तो मने सुनते क्योंकि M subsidi नहीं समझता जादा गंदी आपको पता है कि परतेक साम को 7 वज़े से आपकी mathematics की live class होती है बिलकुल free लेकिन ये class system को arrange करने में 10-5 मिनट आगे पीछे हो जाती है तो आपको उतना manage करना पड़ता है तो आज हम लोग पढ़ेंगे आपका exercise 2.3 यानि कि chapter आपका चल रहा था बहुपद हिंदी में बोलें तो बहुपद इंगलिस में बोलें तो polynomial और polynomial में हम लोग पढ़ रहे थे बेटा exercise 2.3 जिसमें first question के सभी 5-6 part जितने थे सब हो गए हैं यह पूरा का पूरा exercise remainder theorem पर बेश्ट है मतलब सेसफ़ल परमिये पर आधारित है अब सेसफ़ल परमिये कौन से सैतान का नाम है यह मैं पीछे की कलास में पढ़ा चुका हूँ अगर आप पीछे की कलास में नहीं जुड़े थे तो आप उसमें जुड़ जाओ फिर आपको सब कुछ मालूम चल जाएगा ठीक है जल्दी जल्दी topic खतम कर दें किसी से बात करनी है अच्छा बेटा यही करने आयो तुम बहुत लाते लात पढ़ता है आयो जानलो बात कर करने वालों को ऐसे मत समझो बेटा केके तुम तो गड़बड़वार है तो एक बात बताव आप लोग इसके पीछे की कलास में आप लोग जुड़े थी कि नहीं सबी बच्चे जुड़े थे ना इसके पीछे की कलास में कि नहीं जुड़े थे जुड़े थे ना तो इसके दिए पीछे की कलास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था कुष्टन नमबर फास्ट के सारे पार्ट हो गए थे तो आज सीकंड पार्ट हम लोग करेंगे जो की कह रहा है एक्स का क्यूब माइनस एक्स का स्क्वायर और प्लस एक्स माइनस एको एक्स माइनस एसे भाग तथा सेस्फल ग्याद कीजिए फाइनली यह कहना चाहता है कि आप रिमाइंडर थोरम ठूसिए इसमें और उत्तर निकालिए जैसे देखने हो काव होते है जूस जूस वली मसीन देखे हो मुसम्मी छिल छिल के इसमें डालते हैं जूस निकलता जाता है तो ऐसा इसमें क्या क कर्मा हिमान सू के के यादो सत्या लाखो खजाना अनुग बिबेग परसांत सभी का कमेंट मुझे दिख रहा है तो बच्चे मैंने अभी कुछ लाइन किया था उसको समझा देता हूं क्योंकि अभी दूसरे चैनल पर लाइब हुआ था मैं पहले देखता हूं यह फास वस 그냥 konfaic Glen से बिखान है वह एकशने पफी छक्त only बच्रा करता हूं तो यह म Vä L यह आतार लिया और यह में ने उतार लिया मतलब यह अच्छा रहेंगे न छोटके वाले आफ मतलब इसका नाम बोलोगे इसका बोलोगे इन दोनों के बीच में इसको लाके रखेल दोगे क्यू आफ एक्स यह बोलना सीख लो कम से कम मानलो हम कहें कि चलो कुश्चन पढ़ो तो तुम काओ गे गुरुजी क्यू है ऐसे इसे बना है फिर बीच में एक्स है तो तुमको सब बेवकूप समझेंगे तो इसलिए पढ़ना सीख लो बोलना सीख लो ठीक है तो यह हो गया अब सेस्पल पर्मिये में हमने आपको पढ़ाया था बच्चा रिमांडर थेवरम में क्या पढ़ाया था कि जब ऐसी थिति आती है तो ह हम सेस्पल पर्मिये से करते हैं यह मान निकाल के लिख देते हैं इसको जीरो के बराबर कर देते हैं हमने क्यू आफ एक्स को सुनने के बराबर कर दिया कैसे कर दिया क्यूं कर दिया कौन ही अधिकार दिया मुझे सेस्पल पर्मिये के दोरा सेस्पल पर्मिये में यह सिखा पी आफ एकस में लाकर करके वह मांन रख दोगे तो पहले तो मैं पी आफ एकस यहां पर लिख लूँगा एक बार जिससे आपका clear हो जाए तो बेटा एकस का मान अया है तो तुम जहाँ जहाँ पर एकस है वहां महां पर क्या रखोगे ए रखोगे ठीक है तो वहां वहाँ पर ए रखोगे तो यह का क्यूब हो जाएगा माइनस यह पहले से है और यह का स्क्वायर हो जाएगा प्लस सिक्स इंटू ए माइनस ए उन्हों बताएगा कितना आएगा गुल्सन कुमार आयूसका रहा है ठीक है तुम भी किसी से कम नहीं हो अच्छा है अभी अभी नाम ले लेके सबका कमेंट करो फिर कहना सर जी मुझे तो ऐसे बोल रहा है तो तुमको ना एक पड़ा का मारें एका क्यूब माइनस एका क्यूब प्लस सिक्स ए माइनस ए देखो बच्चा ये प्लस ए इस क्यूब है दूसरा वाला माइनस ए का क्यूब है तो ये दुनों कट मर जाएंगे अपना फाइनल में इनका अस्तित तो खतम हो जाएगा और बचेगा शिक्स ए माइनस ए बराबर पांच ही बचेगा यह ऐसे कट जाएंगे जैसे चुनाओं के समय हिंदू-मुस्लिम हमारे यूपी में कटते मरते हैं कोनो पीला बांद लेगा कोनो नीला बांद लेगा कोनो लाल पगड़ी बांद लेगा सब अलग पार्टी को जाएंगे क्यों कि नेता लोग उनकी बजाते हैं समझ रहो ना हाँ चलो तो आपसे भी इस क्लास के माध्यम से हमारा एक ही अनुरोध होगा कि अगर आपका कोई द आपका कुछ नहीं करेंगे तुम मर जाओ उनसे कोई मतलब नहीं हाँ चुनाओं में जाकर के तुम तालीब जाओ बस उनका इतने मतलब है समझ रहो ना इस बात को ध्यान रखना तो जाती समुदाय के आदार पर भेद बाव दिल में बहर बिलकुल मत रखना मेरे यार बि कोपी आदो एस्टडी चैनल बलराज बोस ठीक है बच्चा बेरी गुड बहुत अच्छे लोकुस यूपी असी घर्ल बेरी गुड बलराज अभी नहीं चलो सिकेंड टम में एक्जाम में आया सीवेसी का गाइडलाइन्स है का है बता रहे हो गाइडलाइन्स बाद में दे इंसाड ले लो अगर किसी को कोई बात हमसे कहनी है जो यहां पर हम नहीं सुन रहे हैं आपकी तो आप देखो नंबर चल रहा है नीचे हेल्प लाइन नंबर आप हमें उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं सुबह 10 बजे से साम को 4 बजे के बीच में ठीक है ना बाभू समझ रहो इस वज़ा से मजबूरी है नहीं देख पाते हैं तो इसमें का आपका दूसरा हो गया कि तीसरे कुष्टन पर आगे बढ़ो तीसरा कहरा जांच कीजिए मतलाब सिद्ध कीजिए उसको चेक अप करिए क्या करना है कि सेबन प्लस 3 एक्स 3 एक्स का क्यों प्लस 7 एक्स का एक अच्चा है उनके ठीक खतरनाक लड़का है उको नों बढ़ूत बड़ा अपराद कर दिया अब फिर पुलिस कहरें जांच करो इनका लड़का एक नहीं है अब इनका है या किसी और का है यह भी कोई बात हुई तो क्या करेंगा उसका टेस्ट करवाएंगा यह फलाने लड प्लस 3X 3X का Q प्लस 7X का एक गुड़नखंड है 3X का Q प्लस 7X का एक गुड़नखंड है बेटा अभी तुम लोग का कमेंट में थोड़ा धीमा कर दूंगा क्योंकि कुछ लोग इसमें कापी पेस्ट कर रहे हैं और मैं देख पा रहा हूं यह पता नहीं क्या नलायक एक ठ लिखत्य स compare लिखरं शृच सिकन्ट मेंट का सिकन्ट में नहीं आएगा सिबसी का गाइड लाइन्स है सिकन्टम में नहीं याएगा तो फर्स्टम मैं तो आएगा कहीं तो आए और फुल्शन है वस्टया सभी मैं पढ़ा दिया हूं ख़तम हो खांग में बाब यह Depart reflecting मि न करो कि पढ़ाई का मतलब सिर्फ नोकरी करना एक्जाम में पास होना नहीं होता पढ़ाई करने का मतलब होता दिमाग का विकास करना आपकी बुद्धी का जो है ना तेज़ करना पढ़ाई का यह मतलब होता है पेपर में नहीं आएगा नहीं आएगा जाने दो जनकारी तो तुम्हीं हुई ना सीखे तो पड़े तो चलो अब तीस सिकेंड में करो चलो कि अखलेश कुमार बेटा देख रहा हूं मैं तुम्हें हाँ ना नाबया गुप्ता होगी रात नौबजे रिवीजन होगी ठीक है चलो हां सभी बच्चे याद रखो इसी चैनल पर रात के नोबजे से आपका मैं और रिवीजन चलेगा मैं इसका रिवीजन रात नौबजे से पढ़ लोगे ना कख्शनो कख्शा देखो अगर मैं तुमसे एक छोटे से लाजे में बात करूं कि बच्चा यह बताओ राजा कि जाच कीजिए सिद्ध कीजिए कि संख्याचार 12 का एक गुड़नखंड है गुड़नखंड को इंगलिस में फैक्टर बोलते हैं क्या बोलते हैं बबुआ फैक्टर बोलते हैं तो या नहीं है है या नहीं है बताओ देखो अब तुम कहोगे हाँ गुरुजी इसका फैक्टर है फैक्टर का मतलब क्या होता है कुछ लोग क्यों नहीं पता होगा चच्चा अगर तुमको यह नहीं पता है न तो पानी पीलो ठंडा राम से बाल वाल कंगी कर लो मुह धुल और पीवियर स्टडी चैनल नंबर एक पर जा करके बेसिक मैद पड़ो हां क्योंकि इसके नीचे नहीं गिरने वाले हम बेसिक में जाएंगे बेसिक पड़ो आज समझ में आ जाएगा तो चार से इसको काटोगे तो कट जाएगा हां चार से कट जाएगा तो बारा आएगा चार तेंबहरा यानि बारा का गुर्ण खंड क्या है कि मतलब चार है ऐसा समझ लो ठीक है फैक्टर है यह जो आ कि देखो कोनों बता रहां नहीं है रिशू तिवारी ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड बच्चे बेरी गुड बर्सा सिंग मनोच को बला करें कबेल उंडे हां ऐसे बोल रहे हैं कुछ ऐसे नलायक है हो क्या करेंगे उतना काट लेंगे दस सिकेंड का यज तो गूरुजी अईसे कलास में बोल दिये ऐसा कह बोल दिए और यहां डंडा करके रखें लोगों के उसको नहीं बताएंगे नहीं उसको नहीं बताएंगे कि हां मतलब हम का कर रहे हैं कुछ की चलो ठीक उच करते हैं छोड़ो इसको यह में वाला है कि और यह इतना है यह क्या है q of x 7 plus 3 next तो इसको क्या करना है जांच करना है कि इसका गुड़नखंड है या नहीं है फैक्टर है या नहीं है तो इसमें सेस्पल पर्मिये लगाओगे अगर यह इसका गुड़नखंड होगा तो सेस्पल 0 आएगा अगर गुड़नखंड नहीं होगा तो सेस्पल 0 तो नहीं आएगा ऐसे समझे लो चच्चा जैसे मैंने अभी बताया था कि 12 जो गुड़नखंड वो चार है बारा का गुड़नखंड क्या है चार है तो अगर हम चार से इनको भाग करेंगे तो यह चार तियां 12 मतलब सेजफल के आएगा 0 सेजफल जीरो आएगा लेकिन अगर मैं तुमसे पूछ हूँ कि कका यह बताओ सातरा सातरा का गुड़नखंड चार है क्या है कि सातरा का गुड़नखंड चार है कि नहीं है बताओ बोलो बेटा मनोज सिंग पढ़ लो पढ़ लो पांच मिनिट तुमको छुट्टी पे कर दि हैं तो चार चुका 16 यह सेजफल आ जाता है इसको सर्टिसफाइड नहीं कर पाता है यह संतुष्ट नहीं होता है मतलब यहां पर रिमाइंडर बच जाता है इसकी कुछ इच्छाएं पूरी नहीं हो पाती वह बच जाती है उनका नाम है वन समझ गये ना सेजफल लेका गय है और अगर नहीं आएगा जीरो तो लिखेंगे इसका गुड़न खंड नहीं है ठीक है समझ में आया ना चलो देखो समझो अब इधर साइड में समझो तो भाग करने का दो तरीका है एक तो हम डारेक्टली भाग कर दें और एक सेजफल परमिये का परियोग करके भाग करें तो डारेक्टली भाग करना बाबु बड़ा महेंगा पड़ता है डारेक्टली का मतलब जैसे 7 प्लस 3 एक्स और प्लस 3 एक्स का क्यूब और प्लस 7 ए आ रहा है पता नहीं काबक के जा रहे हो तब यह प्राब्लम हो जाएगी तुम्हारे साथ समझ नहीं पाओगे देखो समझो तो इसको हम क्या करेंगे सेसफल पर्मिये परियोग करके लगाएंगे यानि रिमाइंडर थेवरम यूज करेंगे और फिर हम इसे आसानी से कर सकते हैं ठीक है तो नीचे लिखो आप सेसफल पर्मिये से लिखो दिख रहा है ना सेसफल पर्मिये से बाई यूजिंग र तो मैंडर थेहरं कहता है बाभू बाभू कि इसे आपof aşसा के बराबर कर सकते हो पैसी यह आपका हो जाएगा यहां दिख रहा और यहां से हम यक्त्रत का वैलो निकालेंगे सब्सक्राइब여 नेखिता हैस्साथ बैँट सुट गूekाक 3- à करो भी तुम लोग की जिन्दगी थोड़ा पढ़ने लाएक है हम लोग जैसे अधा बुड़ा हो जाओ तब करना यह सब टाइम होता अर्चीज का समझ रहो ना अभी नाइंत में पढ़ते हो पढ़ लो अभी जुन लोग कुछ आदा चरस चड़िये ना उठंडाई कि नमई में दसाइं भी फेल हो जाएंगे तो बाबु काएंगे बेटा चलो तुम भाई चराव और साहरवार में हो कोई बिजने सुझने साय तो पापा उसमें नाद देंगे दुकान पर चल बैट रहे बैट दिन पर बैट पढ़ना लिखता फालतु पैसा खर्चा करवा चल यहीं होगा इसलिए क्या करो पढ़ लो भी टाइम है पढ़ लो चलो तो यह हो गया अब यह मान रख दो अगर वह 0 आ गया तो लिख देना गुड़नखंड है और अगर नहीं आया तो क्या लिखोगे गुड़नखंड नहीं है लिखो यहां पर अब आप इसमें मान एक्स तो इकोल 3x fully एक्स के प्लॉस 7x इसमें क्या रखोगे मान रखोगे तो बिट्याए पी आफ माइनस का सेबन आसे भालकर एयाद रखना मांस का सब्सके ही तो 3 इंटू यह माइनस का सेवन अपाल। सब्सक्राइजा ग्याएं सब्समांघ्राई सब्सक्राइजा बोलत बड़ा लगों मुझे मुह जाएगार का बहुत बड़ा बबरकों मुझे लग रही ईसे आसान में यह कि मिला कर लग एक जीरो तो नहीं एगा यह 0 तो नहीं आएगा क्यों देखो दाई सहवे यह तीन गुडा में दक्राइन से तरीक रिकल्षरी सक्क्राम का प्लें सिंद्र रिकल्षिरween अठीस होगा और यह का होगा अठीस सफैनल में यह 0 होगा नहीं इसको विभ पहले से लच्छन लग रहें तो हल करने से क्या मतलब है हल करने से कोई मतलब है नहीं हां कोई मतलब इसको हल करने से है नहीं तो हम नीचे लिख देंगे नीचे लिख दो इतना करने के बाद इतना कर लो उसके बाद छोड़ देना इसी पर चाहे हां चाहे तो हल कर लेना आगे फाइनल कर लेना लेकिन कोई मतलब नहीं है क्योंकि वह जीरो नहीं होने वाला मुझे पहले से उसके लख्षंड दी खरें वह जीरो नहीं होने वाला है तो अगर आपको इतना समझ में आ गया तो लाश्ट में आप नीचे यह लिखोगे क्या लिखोगे चूकी q of x does not equal 0 अता है क्यों यही तो था ना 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 q of x यह डज नाट इक्वल जीरो आता है आता है देखो हम पी आफ एक्स इसको मान रहे हैं और q of x इसको मान रहे हैं तो हम इसको डारेक्टर लिख करके कोड भासा में लिख रहे हैं लेकिन उसका मतलब वही होगा ठीक है आता है q of x फिर कामा लगा के बहुपद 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 पी आफ एक्स का एक गुड़नखंड नहीं है थीक है जागरती समझ में आ रहा है सौर्य आवस्थी यूपी अस्सी गर्ल मनोज लीडर गेमिंग बेटा देखो तुमको इतना मारेंगे ना कि तुम्हारा दिमाग जो है ना वह काम करना सुरू कर देगा इतना बड़ा ना लायक है देखो इसको बला करो भाई से इसे बला करो तुरन पता नहीं कहा कहा पाइदा हो जाते हैं इनके माबाप भी गलती कर देते मुझे ऐसा लगता है क्योंकि अगर प्लान से पैदा करें होते हैं इनको तब इनकी बुद्धी कुछ होती मुझे लग रहा है वह कुछ मिश्टेक कर दिये तभी आ गई है ऐसे ही है चलो कि छाप लो इसको कि छाप लो हाँ इंगलीस में ऐसे लिख सकते हो थ्री एक्स थ्री एक्स नहीं सेबन प्लस थ्री एक्स इज नाँट अफ़ाइक्टर आफ्ट्री एक्स क्यूब प्लस सेबन एक्स लिख लो जल्दी से मैं हट गया हूं सामने से मिटाता हूं फिर जल्दी करो मैं मिटा दे रहा हूं L.S. बर्मा संजना कुमारी किसका नाम ले रहा है कौन ले रहा है अब एक बात मुझे सभी बच्चे यह बताओ किसके किसके पास किताब नहीं है जिसके पास नहीं है बोलो नो जिसके पास है बोलो यस किताब है क्या आपके पास NCRT वाली बुक लिये हो बिटा तब समझ में आएगा बिल्कुल मस्त तरीके से आएगा और अगर बुक नहीं लिये हो तो फिर नहीं समझ में आएगा तो फिर हमारी कोई गारंटी नहीं है समझ रहे हो ना किताब लईके बैठो तब ही मज़ा आएगा हाँ 490 बटा नहीं आएगा ठीक है सही कह रहे हो चलो बुक लियो ना बिनोध सभी लियो ना चलो ठीक है सिदार्थ रतन अभिने राहुल अभिषेक रीडिंग कलासेज देखो कमाल कमाल के गुरुजी है है तो आपका यह चैप्टर खतम हो गया 2.3 2.3 है बीन इंडेड इंग्लीज में इसे बोलेंगे ना फिनिश्ट हो गया तो 2.3 फिनिश्ट हो गया तो अब सुरू होगा 2.4 2.4 ओके चलो है तो 2.4 पढ़ लेते हैं चलो ठीक है नाट प्रॉब्लम हूं है सलोनी नाम तो तुम्हारा बहुत अच्छा है लेकिन तुम्हारा कमेंट बड़ा खतरनाक है तुम्हारे जैसे लोगों से ही यह दुनिया गरुआ रही है नहीं बोलूंगा यह क्या बोल रही है फिलाहल आप लोग देख लिये होंगे तो बच्चा 2.4 एक्सरसाइज खोलो एक्सरसाइज 2.4 आज पढ़ा देना चाहिए नहीं यह बताओ कल पढ़ाया जाए अब यह पाहिला कोईस्चन है काहे नंबर चार डाल रहे हो तो पॉइंट फॉर आजए पढ़ाया जाए बारती बवन बुक है अच्छा कोई भी बुक है एंसी आर्टी पाठेकरम से पढ़ाया जाता है तो सबके लिए होता है अगर आप कांसेप्ट सीख जाओगे बिटा तो सबके लिए है कोई भी बुक लिए हो किसी भी प्रकासन राइटर की है इससे कोई जादा फरक नहीं पढ़ता है नो इफेक्ट कोई फ्रक नहीं पढ़ता इससे चलो ठीक है देखो अभी मुझे कुछ लाने जाना है दूद लेने जाना है सामकुदेर हो जाती दूद भी ने मिलता है तो फिर वहीं से खाम चलता है चले तुम लोग से बता दे रहें क्योंकि तुम लोग अपने हो गंदालाल इनका नाम बड़ाजी प्राइप का है यह गंदालाल मुझे बोल रहा हूं न इनका नाम गंदालाल है ठीक है भाई गंदालाल चलिए तो यह अगला एक्सरसाइज पर आओ कहरा बताईए कि निमनलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का एक गुड़न खंड एक्स प्लस वन है फिर से सुनो बन दो बताईए कि निमनलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का एक गुड़न खंड एक्स प्लस वन है यह क्या करना है यह बताना है क्या करना है यह बताना है चलो फिर लिखते हैं कि कुष्टन नंबर पहला है कि निमलिखित बहुपदों में से न तो इसका जो पहला बहुपद था भाईया वह था एक्स का क्यूब प्लस यक्स का स्क्वाइर और प्लस यक्स प्लस वन तो आप लोग मुझे यह बताओ क्या इसका एक यूपी अस्सी गर्ल हाँ बताइए जबाब दीजिए नीलिमा नाब्या आयूसका रूबी दुबेदी पंकज राजकुमारतिवारी सूरज सरोज बेटा जबाब दो जल्दी जल्दी फटा फटा पांच घंटा ना लगाया करो चलो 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 यह कौन काका लिख रहा है आप लोग मुझसे फ्रेंडशिप करना चाहते हो तो यूटूब पे सर्च करो कृष्टना कुमार यादो हिंदी स्टोरी एंड सब्सक्राइब कामाल क्यों यार तुम तो रदा तुमसे तो हम भी फ्रेंडशिप करेंगे अभी रुख जोपड़ा लें तब चलो करा इसका एक गुड़नखंड है या नहीं है इसके लिए क्या करोगे भाईया इसमें आप हैक्टर नहीं आप यहां पे गुड़नखंड पर्मिय लगाओ तो देको समझो जो कहानी पहले थी वही कहानी इसमें भी है अगर ये इसका एक गुड़नखंड होगा तो इससे इसको भाग करने पर 0 आएगा कुछ समझ में आया कुछ पल्ले पड़ा जैसे भाग में था बाबा वैसे इसमें भी है ठीक है समझ रहे हो ना तो चलो देखो इधर समझो एका जी बहुत अच्छे हैं बहुत दिन बाद आपका कमेंट हारा मुझे लग और यहां जी गण हखे लिए इसमें बताना है किशक्त गुड़नखंड आगसे हो होगा तो लीखे ने हैं इप सुनदर सुनदर लिखना X plus one बहुपाद X cubed plus X का square plus X plus one का एक गुढनखंड है क्या है? गुढनखंड है लिख लो तो तो इससे इसको भाग करने पर क्या आएगा? जी रहाएगा हम इसको मान लेते हैं P । इसको मान लेते हैं Q uh 60 कि अभी तुम लोग इसको स्टूट हो जाओ घर कंभी आयरागे एक काम करो कि ते गहानी के पाहले उपर लिखोगे इसको लिखने कि उतने के पहले ध्यान से सुनो। जिससे थुड़ा आसान हो जाए लिखना न पड़े आपता इधर समझोे एक मिनट सुनो। कि यह जो लिख लिए ऑगो मिटाये ग कर नहीं है वैसे तो तुमको लिखना नहीं पहले समझना है समझना है पहले छापना नहीं है तो हम यहां से हल मान रहें ठीक है कि और चपलस 1 बराबर enthusiastic यह तुम सबसे पहले मान लोगे तब कुछ करोगे ठीक है जैसे इस question को लिख लिए लिखने के बाद पहले यह लिखोगे माना या फिर इंग्लीस वाले लिखेंगे let's let's x q plus x का square plus x plus one equal p of x and x plus one equal q of x इसको मान लोगे मानने के बाद नीचे लिखोगे यदी अब तो तुम दूसरे लेंग्वेज में इसको लिख सकते हैं आसान भासा में यदी पी आफ एक्स उल्टा हो रहा है यदी q of x बहुपद क्या बहुपद देखो अब यहां समझो शार्ट कट में क्योंकि आपको एक्जाम में करना बिटा तो यहां पर यह पूरा बहुपद लिखने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने एक कोड भासा मान लिया उसे यदी क्यों आफ एक्स बहुपद पी आफ एक्स का एक गुड़नखंड है एक गुड़नखंड है तो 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 क्या होगा ऐसे लिखोगे क्यू आफ एक्स से भाग करोगे किसको पी आफ एक्स को भाग करोगे यह ऐसे इक्वल जीरो होगा देखो यह कांसेप्ट सीखना बहुत जरूरी है लिखना पूरी कहानी जो लिख रहे हो ठीक है समझ में आ रहा है ना अमिज सिंग बेटा तुम दूसरी आइडी से आ गए ना दूसरी आइडी से आ गए ना तुम मनोच सिंग बच्चा तुमको तो मैं मन कर रहा कि बला कर दूं क्या कह रहे हो सही रहेगा कि नहीं पढ़ना तो तुम चाहते हो नहीं पढ़ना तो चाहते हो नहीं चलो संजना समझ में आ रहा है लहंगे में वाइफ इस इनका नाम है भाई क्या खतरनाक नाम है मैंने तो पढ़ दिया वैसे मूं में आ गया नहीं पढ़ने लायक नहीं था चलो ठीक है ऐसे नाम बना लेते हैं सब चलो यह हो गया तो अब क्या करेंगे अब हम इसे ट्राइए करेंगे जैसे मैंने कहा था उस तरह से लिखो चलो करो अब इतना पहले माना था फिर इसको लिखा इसको लिखने के बाद नीचे लिखेंगे सेस्फल पर्मिये से क्या लिखोगे सेस्फल पर्मिय से मतलब बाई रिमाइंडर थेवरम अब बाई रिमाइंडर थेवरम क्या होगा बाबू क्यू आफ एक्स इक्वाल जीरो होगा वही तरीका पूरा करोगे जो अभी तक करते आये हो अब तक करते आयों, वही परक्रिया पूरा करोगे इसमें भी, ठीक है? समझो, इसको करलो, अब इसका माँन क्या है, x प्लस 1 है इकवल 0 है, तो यहां से तुम्हें x का माँन 1 आएगा, कितना आएगा, 1 आएगा अभी माइनस में, कितना आएगा, 1 आएगा माइनस में, देख यहां से क्या आएगा मान वान आएगा इतना लिख लिए चलो अब यहां से तुम निकाल लोगे क्या यह निकाल लोगे पूरा-फूरा फी आफ एक्स x cube plus x का square plus x plus 1 यहां से तुम निकाल लोगे इसको तो बेटा ये minus 1 हो जाएगा minus 1 का cube plus minus 1 का square plus minus 1 और plus x ये हो जाएगा ठीक है इनको हल करके मुझे बताओ 0 आएगा की नहीं अखिलेश कुमार बेटा तुम लोग पढ़ नहीं रहे हो वही हाल है जैसे आफ लाइन में होता है आगे गुरुजी पढ़ा रहे हैं पीछे बचवाई अपना बात चीत कर रहे हैं वही हाल है तुम सुधर होगे नहीं कहीं ना आनलाइन में सुधर होगे ना आफ लाइन में सुधर होगे नहीं सुधरने वाले हो तुम एके बड़े दिन बाद आये हो सोनम तुम ही का कर ले रही हो यहां पर यह बाताचीत तो कर रहे हो तुम लोग वकईती ही तो कर रहे हो पड़ थोड़ी रहे हो चलो इसक्रीन साट ले लो और इसको अभी पूरा करना है बताओ जीरो आएगा की नहीं सोच उचार की बताओ सोच बिचार की बताओ उचार की नहीं कितना आएगा दो नी समझ में आ रहा है सलोनी अभी नहीं चलो चलो बताओ फटाफट तो बच्चे इसका जबाब बताओ जीरो आएगा की नहीं आएगा उसके बाद सेशन को लाइक करो बाबू ऐसे मजा नहीं आ रही रहा जहां फटाफट लाइक करो देर ना करो चलो अब मैं इसे आगे बढ़ाता हूं गया इसे आगे बढ़ाता हूं दूप जा आगे मिटा दिया हूं यह माना वाला मैंने मिटा दिया ऊपर क्योंकि अब मुझे इसे। करना है नीचे जगा है नहीं है नीचे जगा नहीं तो क्या करेंगे ऊपर आएंगे हाँ समझो कि सारे मान ला करके इसमें रख देंगे इनको हल करोगे माइनस वन का क्यूब तो क्या होगा बच्चा माइनस वन होगा बाबू यह प्लस और माइनस वन का स्क्वाइर क्या होगा प्लस हो जाएगा यह प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और यह प्लस हो जाएगा कि फाइनल में प्लस प्लस जुड़ जाएगा माइनस माइनस जुड़ जाएगा तो यह इतना आएगा यानि जीरो आएगा लाइश्ट में क्या आएगा सुन ने आएगा ठीक है तो आप क्या कहोगे अगर यह 0 आ गया तो आप लिखो गे आताहां दिया गया बहुपद फलाने बहुपद का एक गुणनखंड है इतना करने के बाद जो लिखना है मैं बता दे रहा हूं लिखो लिखो चूंकि पी आफ एक्स डिवाइड वाई क्यू आफ एक्स इकवल 0 आताहा जीरो आ रहा लिखलो आताहा पी आफ यक्स का क्यू आफ एक गुणनखंड है क्या है गुणनखंड है बस हो गया काम खतम भीबेक कुमर कि सुबास यादो परीतम विश्वास और कोई बच्चा और कोई बाबू फटफट बता दो ना कुछ समझ में आ रहा है तुम्हें कि नहीं आ रहा है मनोच पूनम देवी सब को समझ में आ रहा है कि अच्छा इक बात बताओ इसमें कुछ मजा वाजा भी आ रही कि नहीं तो में मजा वाला कुछ करूं ऐसे हैं मजा नहीं आ रही होगी ना कि मजा वाला सब्जेक्ट ही नहीं है साइंस वाला सब्जेक्ट है थोड़ा मज़ेदार कि हिंदी उंदे में पढ़ो तो प्रेमी प्रेम का की कहानिया बताए रसलंकार के साथ लेकिन हिंदी पढ़ानेक टाइम है नहीं कि रायल मुंडा कि शिंदू कमलेश एस्टडी चैनल सिवं धोनी जितेंद्र सबको आ रहा है मतलब वही हाल है अंदर से जल रहे हो ऊपर से ठंड आ रहे हो न चलो ठीक है तो यह आपका हो गया आप निचे लिख लो अता क्या आएगा वह गुडनखंड है कि इसका सिकेंड पार्ट देखो बाबू सिकेंड पार्ट देखो समझो यहां पर सोनम राहे का देखो मुह तूटके दात निकल गया है पता नहीं का हुआ है अगिर गई मुझे लग रहे हैं कि इसकेंड पार्ट में बताओ जीरो आएगा कि नहीं है कि सिकेंड पार्ट में सुनने आएगा या नहीं आएगा कि आप देखो यार यहां पर गर्मी बहुत तेज है कि यह इसी का प्रॉब्लम है जो बनता है वहीं कि अरे डियर सारी वजा है यार मल इच्छपन सवार हो जाता है ना तो प्रॉब्लम होती है एक चुली यहां पर प्रॉब्लम है कुछ ऐसे ही कि आएगा ठीक है कि चलो बिटा समझो अब समझो तुम लोग है कि सिकेंड वाला कहे रहा है यक्स का पावर फोर प्लस एक्स का क्यूँ और प्लस एक्स का स्कॉर और प्लस एक्स प्लस बन यह कह रहा है कि यह बताओ बच्चा क्या क्या कि इस एक्वैसन का यक्स प्लस वान एक गुड़नखंड है या नहीं है यह आपको बताना है ठीक है बात समझ में आ रहा है ना मिस्टर परफेक्ट मैं तुमको बलाक कर दूं का मिस्टर परफेक्ट क्या बोल रहे हो बच्चा बताओ फटफट बोलो कि सलोनी एंड सलोना पढ़ाई कर लो नहीं उठाक पटक देंगे ना भाग जाओग यहां से समझ रहा हूं ना चलो तो आप वही पर किरिया यहां पर भी करोगे सब कुछ वैसे ही करोगे माना लिखो माना पी आफ यक्स इक्वल यक्स का पावर फॉर मुझे आशी आ रही है नोंके कमेंट से वह कह रही है I love you study क्योंकि उनका क्या है पता नहीं क्या है इस्टडी का मतलब कि उन्हें स्टडी करना है उन्हें स्टडी अच्छी लगती है तो यह ना लायक लिख रहे हैं I love you baby अभी बताओ इनका कौन समझाए इनका कौन समझाए इनकी तो वही हाल है हाँ इसे नंगे खड़े हैं और इनको देखके कोई हसरा है तो इसे क्या मान लोगे कि वाफ्यक्स अब सेस्फल पर्मिये से लगा दो सेस्फल पर्मिये से क्यों आफ एक्स को जीरो के बराबर करोगे एक्स प्लस वन इक्वल जीरो तो यह माइनस वन आएगा क्या आएगा माइनस वन हाँ आप देखो अब इसमें लाके मान रखोगे V of minus 1 हम क्या रखेंगे जहाँ जहाँ X है वहाँ वहाँ minus 1 रखेंगे तो बच्चा यह minus 1 का गहात 4 बनेगा बाबू यह minus 1 का गहात 3 बनेगा यह minus 1 का गहात 2 प्लस यह X की जगाँ पे minus 1 और plus 1 यह पूरी कहानी आपकी बनेगी अब इसे समझो समझो और पूरा समझने की कोशिस करो ठीक है यूपी-अस्टी गर्ल को बलाग करें रुख जा इसका थोबड़ा तोड़ता हूं मैं रुखो यह ऑन आयेगा यह माइनस वन आयेगा और यह प्लस वन आएगा यह माइनस वन आएगा यह प्लस वन आएगा अग यह ना लायक यह नहीं पूछेंगे कैसे आ रहा है नहीं इनको कोई मतलब नहीं इनको चैटिंग करने को मिल जा बस मस्त है यह पता नहीं कहां पहुंच गए हैं कग्छा छे में हैं कग्छा पांच में है उनको सब पता है कई से कई से कौन सा सिस्टम है हां इतने जादा इस मांठ हो गई है कि अब प्लस प्लस जुड जायेगा ये वन ये वन और ये वन तो बिटरा हो जायेगा ये तरी और ये चछा दोनों जुड के आएगा कहो इतों जीरो और नहीं आया जा आए कि चलो आप बताओ ये नलाइक का कह रहा है मैं हमको पड़ना एंबलाक कीजिए अच्छा लिए तुमको पढ़ना है नहीं तो बस का नहीं पढ़ना तुमको अनबलाक नहीं करेंगे अभी तुम्हारी नई अबियोग कर देंगे तुमको पढ़ना नहीं मैं कैझ दिन से समझा रहा παड़ लोप्रे को भल्लें है अपनी चाहें जो कर दूसरे को ना परिसान कर भाई चल ठीक है आके ओके कि जीरो नहीं आएगा तो आप क्या लिखोगे अब नीचे लिखोगे यहां पर लिखो पी आफ एकस डिवाइड बाई क्यू आफ एकस डज नाट इक्वल जीरो आता हां क्यू आफ एकस बहुपद पी आफ एकस का गुडन-कन्ड नहीं होगा इसको करने के बाद नीचे कहानी लिखो लो p of x divide by q of x does not equal 0 does not equal zero का मतलब है इसका मतलब है बबुआ कि तुम 0 के बराबर करके काट दोगे 0 के बराबर करके 0 का चिन काट दोगे इसका मतलब यह है कि वह उसके बराबर नहीं है निचे लिखोगे अता p of p नहीं q q of x बवपत p of x का एक गुणनखंड नहीं है बरसा कुछ समझ में आया कि इसे बरस रही हो ललिच चौधरी जूही तनु हजारे रभी संकर सुबह में यादो मुकेस डीके सैनी कुछ दिमाक में आ रहा है बुझा उजा रहा है कि नहीं बुझा रहा है मुझे बंद करने वाला कुझे मुझे कि नों बजे से इसी चैनल पर उंपारी एक रीवीजन चलेगी रात के 9 बजे से इसी चैनल पर तुमारी एक Richardson class चलेगी उषे जरूर पढ़ना पढ़ोगे नclamation किटने लोग पढ़ेगे चलो मैं कोटिंग कर लेता हूं एक मिलें कोटिंग कर लेता हूँ कि रात के 9 बजे से कितने बच्चे आएंगे और एक वाद जान लो बिटा अगर बोल दिया तो आना पड़ेगा जूट मत बोलना नहीं आए ना तो कल इस कलास में नहीं पढ़ने देंगे हम तो बता के जाओ सही सही आओगे कि नहीं आओगे मैं कुश्चन पोस्ट कर रहा हूं रुके रहो क्या आप 9 पीम वाली क्लास उसमें रिवीजन होगा याद रखना देखेंगे देखो मैं एक ओटिंग करवाया हूं पोलिंग में जल्दी से सभी बच्चे ओट करो चलो पटा आफट ओट करो आप रात 9 बज़े वाली कलास में आओगे या नहीं आओगे रात 9 बज़े से रिवाइज करवाने वाला हूं तुम लोग का तो बेटा क्या चाहते हो करो चुरू से एकदम है बहुत अच्छे 24 बच्चे और जिसमें से 62 परसेंट बच्चे चाहते हैं कि आ पहला चैप्टर नंबर सिस्टम रिवाइज करेंगे जब हमने सुरू किया था उसमें का एक कलास अभी तक कल मैंने रिवाइज करवा दिया था परसों में उसके आगे रिवाइज करेंगे देखो बेटा दो कलास चलेगी साथ-साथ में एक तो जहां तुम पढ़ रहे हो दूसरा चैटर खतम होने वाला तीसरा सुरू होगा और एक एक दम पीछे पीछे चलेगा पहले चैटर से जो गदाह टाइप के चूटे पीछे बेंडिया टाइप के उनहां आगे आगे रहा है और जो हमारे सेर टाइप के आगे बढ़ रहे हैं वह तो उसके साथ चलेंग चैट फिल चैट नहीं आयेंगे ऊकाननी के नरी रच आएंगे काँ जाओगे बताओ रात के नहीं शोना है मिधाए सोने में वह नहीं दुनिया के किसी फोने में एक शोजाऊ 27 परसेंट हो गए अब चलो है तो हंड्रेड ओटिंग अभी तक हो चुकी है सो बच्चों की ओटिंग में से 75 परसेंट से अधिक बच्चे हैं जो आएंगे आप भी ओटिंग करो जल्दी से रात के नो बजे वाली कलास में देखोगे या नहीं देखोगे इसी चैनल पर पी वी यार स्टडी टू पॉइंट जीरो पर ही ठीक है बिटा तो इस कलास को मैं यही पर बंद करता हूं आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और हाँ इस कलास को लाइक करके जाना अगर आप कलास को सेर करना आपकी जिम्नादरी है ठीक है ना बाबु कलास को लाइक करने के अबाद सेर करना आपकी responsibility है अपने Watshap groupe में सेर कर देना अपने दोस्तों को जो पढ़ने वाले हैं जिस crisis का भला हो सके और सब लोग आगे बढ़ सके ठीक है सेर करके जाना बिल्कुल भी सभी को सेर करके जाना ए तो बंद कर देता हूं बहुत बहुत थैंक्यूराट के 9 बजेց से फिर आना रिवाईच करेंगे जिनको बेशिक सीखना हो पी विर स्टडी इलाहाबा चैनल पर रात के 9 बजे से देखेंगे जिनको 7 का पढ anunci इस चैनल पर आएंगे हां चलते हैं फिर हां एक चीज़ यहां पर बता दें मैटा मुझे लग रहा रुख गया वीडियो का हां रुख गया